हाय गाइस, तो आज की वीडियो में मैं क्रिएट करने वाली हूँ urvashi rautela का ये ब्यूटीफुल सा मेकअप लुक जो कि उन्होंने आईफा अवार्ड्स पे क्रिएट किया था। I hope आपके लिए ये वीडियो हेल्प करे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं अपने फेस पे लगा रही हूँ टोनर और इससे स्किन प्रेप हो जाएगी और स्किन प्रेप करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। उसके बाद मैं यूज़ करने वाली हूँ फेशियल क्रीम। ये है फेस शॉप की, बहुत ही अच्छी मॉइस्चराइजिंग क्रीम है, बट अगर आपकी स्किन ऑयली है तो आप कोई भी ऑयल फ्री क्रीम यूज़ कर सकते हैं। ओके ओके <laughs> सेटाफिल की भी यूज़ कर सकते हो आप। फिर मैं यूज़ करने वाली हूँ अंडर आई एरिया को थोड़ा सा हाइड्रेट करने के लिए ये क्रीम है इंक मंकी की रेटिनॉल क्रीम है, तो मेरे जो डार्क सर्कल्स होंगे या जो भी ड्राई सॉरी फाइन लाइंस होंगी उसको काफ़ी हद तक ही फेड आउट करेगा। फिर मैं यूज़ करने वाली हूँ मैक की स्ट्रोबिंग क्रीम, क्योंकि अगर आप उर्वशी का फेस देखिए बहुत ही ज़्यादा ल्यूमिनस लग रहा है। सच बताऊँ उनका जो फेस है ना, उनका जो फेस स्ट्रक्चर है बहुत डॉल लाइक फेस स्ट्रक्चर है, बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है जब वो मेकअप करती है। फिर मैं यूज़ करने वाली हूँ बहुत ही लाइट कवरेज Foundation जो कि है लॉरियल की ट्रू मैच Foundation, और इसको मैं लगाने वाली हूँ with the help of brush. और अच्छे से आपको अपने फेस पे और नेक पे भी ज़रूर लेके जानी है Foundation को, क्योंकि नेक और फेस अलग अलग नहीं लगना चाहिए। और हेयर लाइन तक ज़रूर ब्लेंड करें सो that कि आपकी जो हेयर लाइन और आपका जो फेस है, फोरहेड है, वो अलग ना लगे। ओके एंड या अच्छे से आप ब्लेंड कर लीजिए जब तक आपको आपकी ब्लेंडिंग अच्छी ना लगे। तो बस ब्लेंड करते रहिए क्योंकि blending is the only key for that flawless base. Okay and you can see my face looks really really good. अब मैं अपने फेस को कंसील नहीं, अपने डार्क सर्कल्स को कंसील करने वाली हूँ यूजिंग एले गर्ल Concealer. इसका जो शेड नेम है वो है प्योर बेज, क्योंकि इसके अंदर येलो tint है तो मेरे डार्कनेस को काफ़ी हद तक ये हाइड कर देगा। और फिर मैं जहाँ जहाँ मेरे को हल्के हल्के से ना स्पॉट्स है वहाँ पर भी इस Concealer को प्लेस करने वाली हूँ। बेसिकली ये जो Concealer है ये करेक्टर का काम कर रहा है, ठीक है, करेक्ट कर रहा है मेरी अनइवननेस को। ऑल राइट, अब मैं यूज़ करने वाली हूँ लाइट Concealer फ्रॉम नार्स। आप कोई भी ड्रग स्टोर Concealer यूज़ कर सकते हैं, मेबलिन एज रिवाइंडर। इससे मैं अपने फेस फीचर फेशियल फीचर्स को हाईलाइट करूँगी, स्टैंड आउट करूँगी। सो आप एट ए टाइम दो कंसीलर्स को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, one shade darker and one shade lighter. Okay, तो इस तरीके से आपको एक फ्लॉलेस बेस मिल जाता है। और इसको पहले मैं अच्छे से एक छोटे से ब्रश की हेल्प से ब्लेंड करूँगी एंड then later on मैं पूरे ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से, मतलब पूरे फेस को ब्यूटी ब्लेंडर की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी। अब मुझे कॉन्टोरिंग करनी है, बट मुझे ना कूल टोन वाली कॉन्टोरिंग नहीं करनी है, मेरे को वार्म टोन वाली कॉन्टोरिंग करनी है, that means bronzing करनी है, ठीक है। तो या मैं इससे वेट एंड वाइल्ड की ओक्स ऑन you वाली स्टिक यूज़ कर रही हूँ। ये ब्रॉन्जी ब्रॉन्जी कलर में है, इसलिए बहुत अच्छे से मेरे फेशियल फीचर्स को ब्रॉन्ज करेगा। In the same at the same time ये एक कॉन्टोरिंग का काम भी करेगा। और बस मैं अपने लिप्स पे, अपने नाक पे कॉन्टोरिंग करूँगी और इससे आपके जो फेशियल फीचर्स हैं और ज़्यादा ब्यूटीफुल लगते हैं, मतलब एक जान मिल जाती है आपके बेस को, आपके फेस को। मैं क्या बोल रही हूँ आज, बहुत दिनों के बाद मैं एक्चुअली वॉइस ओवर कर रही हूँ ना, और इसलिए फिर मैं अपने पूरे फेस को सबसे पहले अपने अंडर आई एरिया को सेट करने वाली हूँ यूजिंग पाउडर। और ये ट्रांसलूसेंट पाउडर है तो बहुत अच्छे से सेट भी कर देगा। लाइट हैंडली सेट करूँगी क्योंकि मुझे वो ना जो आप देख रहे हैं शाइन मेरे फेस पे वो ख़त्म नहीं करनी। अगर आप ज़्यादा लगाएंगे तो ख़त्म हो जाएगी वो शाइन, इसलिए बहुत हल्के हाथ से ब्रश की हेल्प से ही लगा रही हूँ। और इससे करने से आपका फेस तो सेट हो ही जाएगा, ऊपर से आप जब पाउडर की लेयरिंग करेंगे ना वो पैची नहीं लगेंगी और बहुत ब्यूटीफुली ब्लेंड हो जाएंगे। तो चलिए सबसे पहले आई मेकअप करते हैं। मैं अपने आईब्रोज़ को फिल करने वाली हूँ using Makeup Revolution eyebrow pencil और बहुत अच्छी लगी मेरे को ये pencil guys. It comes with a spoolie और बस टेम करूँगी अपने आईब्रोज़ को और थोड़ी सी थिन बनाऊँगी क्योंकि उर्वशी की जो आईब्रोज़ है वो थिन है। और फिर मैं ना क्या कर रही हूँ, कार्व आउट कर रही हूँ, क्लीन इफेक्ट दे रही हूँ यूजिंग Concealer मेथड। और अपने आईलिड एरिया पे लगाऊंगी Concealer यूजिंग नार्स Concealer और या एक बेस तैयार करूँगी अपने आईलिड पे। सच बताऊँ ये आई लुक बहुत ही सिंपल है गाइस, मैंने सेट नहीं किया है अपने आईलिड एरिया को, मैं डायरेक्टली ये कलर लगा रही हूँ। और जब आप इस तरीके से कलर लगाते हैं ना directly without setting your eyelid, तो आपका कलर पे ऑफ और ब्यूटीफुल लगता है। तो इस कलर को यूज़ करूँगी with the help of fluffy brush और बाहर की तरफ मैं ना इसको ब्लेंड करूँगी क्योंकि अगर आप उनकी आईज़ देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही कैट आई इफेक्ट है उनकी आईज़ पे और उन्होंने बहुत ही कम प्रोडक्ट्स यूज़ किए हैं अपने आईज़ पे। अब थोड़ी सी बाहर के कॉर्नर्स पे डेप्थ ऐड करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ टेपर्ड ब्रश और मैं यूज़ कर रही हूँ ब्राउन शेड और बहुत हल्के हाथ से इस कलर को लगाऊंगी और बाहर की तरफ फ्लिक करूँगी सो that कि एक कैट आई इफेक्ट क्रिएट हो सके। और बस बस आई थिंक ये दो तीन कलर्स मैंने यूज़ किए हैं। अब मैंने ना सेम पैलेट से क्या किया है, आ, फिर मैंने क्या किया कि मैंने ना सेम पिंक कलर को अपने इनर कॉर्नर्स में भी लगाया क्योंकि मैंने फिर से उनकी पिक्चर को जूम करके देखा तो मुझे लगा कि उन्होंने ना एक मैट शेड लगाया है अपने इनर कॉर्नर्स में भी, वही पिंक शेड लगाया और वही पिंक शेड मैंने लोअर लैश लाइन पे भी लगाया है क्योंकि उन्होंने भी पिंक शेड ही लगाया है। और मैंने लेंसेज भी वेयर किए हैं ग्रे कलर की क्योंकि उन्होंने भी पहने हैं इसीलिए। और फिर मैंने क्या किया, सेम पैलेट से ना एक शिमरी शेड यूज़ किया है with the help of fingers, ये वाला कलर यूज़ किया मैंने और ये बहुत ही ब्यूटीफुल कलर है। इनफैक्ट इस पैलेट के सारे कलर्स बहुत अच्छे हैं और इसको मैं लगाने वाली हूँ इनर हाफ तक with the help of my finger and look कितना ब्यूटीफुल कलर पे ऑफ मिला है मुझे और मेरी आईज़ कितनी ब्यूटीफुल लग रही है। ऐसा लग रहा है मैंने कितनी मेहनत की है इस आई लुक को क्रिएट करने में, बट ट्रस्ट मी आपने देख ही लिया प्रोसेस, बहुत ही सिंपल आई लुक है। और फिर मैंने एक ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दिया सो that कि अलग अलग ना लगे शिमर, मतलब ब्लेंडेड लुक लगनी चाहिए, ठीक है। अब मैं लगाने वाली हूँ आई लाइनर क्योंकि उन्होंने भी लगाया है और उन्होंने छोटू सा विंग भी क्रिएट किया है और मैं बस एक थिक सी लाइन ड्रॉ करूँगी अपने लैश लाइन के पास। और मुझे आजकल आईलाइनर लगाना बहुत अच्छा लगता है। कभी मैं इस तरीके से आईलाइनर लगाती हूँ, कभी मैं स्मोकी आईलाइनर लगाती हूँ, मतलब आई शेडो से आईलाइनर लगा लेती हूँ। सो बस आपको एक थिक सी लाइन क्रिएट करनी है, just follow the shape of your eye and आपको अंदर की तरफ ज़्यादा मोटा नहीं करना है, ठीक है। और मैं एक छोटू सा विंग भी क्रिएट करूँगी क्योंकि उन्होंने भी क्रिएट किया है। इससे आपकी आईज़ ना लंबी लगती हैं, बड़ी लगती हैं और बहुत ही सुंदर लगती हैं गाइस। एंड विद लैशेज़ ये लुक होता है यहाँ पे कंप्लीट। ये लैशेज़ मैंने अमेजोन से ख़रीदी हैं। चलिए अब मैं अपना पूरा बेस मेकअप करती हूँ। मैं यूज़ कर रही हूँ ब्रॉन्जर फ्रॉम एसेंस और सच बताऊँ उनका फेस भी ब्रॉन्ज्ड है, उन्होंने कोई कूल टोन कलर्स नहीं यूज़ किए हैं। और इस ब्रश की हेल्प से मैं अच्छे से अपने फेस को ब्रॉन्ज कर रही हूँ। इससे मेरे फेस को जान मिल जाएगी and my face will look very beautiful. और सच बताऊँ I love bronzing my face, मुझे कॉन्टोरिंग नहीं इतनी पसंद। और या बस इस तरीके से मैं ब्रॉन्ज करूँगी अपने फोरहेड को। अब मैं ऐड करूँगी कलर। मैं यूज़ कर रही हूँ ये निक्स का Blush और ये बहुत ही ब्यूटीफुल पिंकिश कोरल कलर है। इसको मैं लगाने वाली हूँ on the apple of my cheeks. और बस इस तरीके से आपको ऊपर की तरफ प्लेस करना है क्योंकि मुझे वो स्नैच्ड इफेक्ट चाहिए। अगर आपको राउंडर इफेक्ट चाहिए तो आप ऊपर की तरफ ना प्लेस करें, आप बस अपने चीक्स पे लगाएं। अब मैं हाइलाइटर यूज़ करने वाली हूँ वेट एंड वाइल्ड का आफ्टर सेक्स ग्लो और उसमें से इस पिंक कलर को यूज़ करूँगी टू हाईलाइट my face. और बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही ब्यूटीफुल हाईलाइटर है गाइस ये। तो चलिए अब लिप्स को फिल कर देते हैं यूजिंग अ लिप लाइनर। मैं यूज़ कर रही हूँ ये I think कैट्रीज का लिप लाइनर है ये, और इससे मैं अपने लिप्स को फिल कर दूँगी, लाइन करूँगी, ओवर लाइन करना है मेरे को क्योंकि उनके फुलर लिप्स हैं और उनके ना ब्राउन कलर है लिप लाइनर का। और मैं यूज़ करने वाली बोर्जोस की लिपस्टिक बहुत ही कम, और फिर ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर दूँगी सो that कि एक no like wash off colour लगे मेरे फेस पे। फिर मैं यूज़ करने वाली हूँ ये न्यूड कलर मेबेलिन का, और बिल्कुल हल्के हाथ से, और फिर ब्रश की हेल्प से अच्छे से ब्लेंड करूँगी क्योंकि अगर आप उनके लिप्स देखें ना ओम्ब्रे इफेक्ट है उनके लिप्स पे, ठीक है। अब मैं ग्लॉस भी ऐड करने वाली हूँ क्योंकि obviously she has gloss on her lips और बहुत ब्यूटीफुल लग रहे हैं उनके लिप्स यार, बहुत ही juicy. And this is Fenty Beauty का gloss and it is one of the best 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 lip gloss guys. तो आप यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। और या अपने पूरे मेकअप को मैं सील करने वाली हूँ यूजिंग मेलानी सेटिंग स्प्रे, और ये बहुत ही कमाल की सेटिंग स्प्रे है guys. And I love my base, मुझे इतना अच्छा लग रहा है ना अपना बेस इसमें। तो गाइज़ ये होता है लोग यहाँ पे कंप्लीट। उन्होंने भी इस तरीके से इयररिंग्स पहने हैं लंबे लंबे, और या उन्होंने साइड पार्टीशन किया है, लो बन किया है। बहुत ही ब्यूटीफुल लुक टर्न आउट हुआ है। आपका क्या ख्याल है? अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो give this video a big thumbs up, like it, share it, and if you recreate any of my looks मुझे इंस्टाग्राम पे ज़रूर टैग करना विद पिक्चर्स। तो चलिए मैं आपको मिलती हूँ अपनी दूसरी वीडियो में guys. Till then you stay happy, lots of love, take care and I love you all so much. Bye bye.